Hello and welcome from Iqbal International Law Services. आज का जो हमारा legal lecture, how can I avoid interim maintenance. Interim maintenance से मैं किस तरीके से उसको अवॉइड कर सकता हूँ, कि मैं अवॉइड करना चाहता हूँ। Interim maintenance कोर्ट ने ग्रांट कर दिया, अब मैं अवॉइड करना चाहता हूँ इससे, तो किस तरीके से आ, मैं कर सकता हूँ। देखिए, बीवी ने केस फाइल किया है बच्चे के खर्चे का और उसमें सत्रह ए की सेवनटीन ए की उसे एप्लीकेशन लगाई है interim maintenance के लिए। Interim maintenance कोर्ट की इनहेरिटेंस पावर है, जरूरी नहीं कि एप्लीकेशन फाइल हो, वैसे भी कोर्ट ग्रांट कर सकती है। एनीवे ज्यादातर एप्लीकेशन ही फाइल्स होती हैं और उसमें interim maintenance कोर्ट ने ग्रांट कर दिया। अब मैं ये चाहता हूं कि interim maintenance से मैं अवॉइड करूं, interim maintenance में फाइल मैं पे ना करूं। मैं ये चाहता हूं कि फाइनल जजमेंट हो और फाइनली तौर पर मैं अदायगी करूं और ये जो आर्जी तौर पर है, जो इंटरम है, इन चक्करों में मैं नहीं पड़ना चाहता, अबूरी खर्चा मैं नहीं देना चाहता। फाइनली तौर पर जो एविडेंस चलने के बाद जब केस डिसाइड होगा तब कोर्ट जो भी खर्चा लगाएगी मैं पे करना चाहता हूं। अब मैं क्या करूं, मैं कोर्ट ने interim maintenance लगा दिया मगर मैं पे नहीं करना चाहता। मैं चाहता हूं जब तक कोर्ट मेरे केस का मुकम्मल फैसला ना करे उस वक्त तक मैं पे नहीं कर सकता। अब आपके पास देखिए दो रेमेडीज है। आप चाहते हैं कि मैं अवॉइड करूं, आप चाहते हैं मैं पे नहीं करूं interim maintenance खर्चा, तो आपके पास दो रेमेडीज है। अब वो दो रेमेडीज कौन सी है वो आज हमने देखनी है। पहली रेमेडी ये है कि party do not file interim maintenance application. पहली बात तो ये है कि पार्टी ने interim maintenance की एप्लीकेशन ही फाइल नहीं की, फाइल नहीं की, अच्छी बात है, तो कोर्ट ने ग्रांट नहीं की, कोर्ट ने ग्रांट नहीं की, ऑर्डर नहीं हुआ, ऑर्डर नहीं हुआ, हमें पे नहीं करना पड़ता। दूसरी बात, अब इंटरम कोर्ट ने interim maintenance लगा दिया, अब मैं इसको पे नहीं करता, मैं नहीं कर रहा, ठीक है। अब दूसरी पार्टी इस पर ऑब्जेक्शन भी फाइल नहीं करती। हालांकि यह है कि अगर मैं पे नहीं करता तो उसमें सेवनटीन ए की एप्लीकेशन लगा के मेरा डिफेंस स्ट्रक ऑफ हो सकता है। समटाइम ऐसा होता है दूसरी पार्टी इससे इंटरेस्ट नहीं लेती, अगरचे एप्लीकेशन लगा दी, इंटरम कोर्ट ने ग्रांट भी कर दिया interim maintenance, मगर मैं पे ही नहीं कर रहा, मैं केस को चला रहा हूँ चला रहा हूँ, कोई ऑब्जेक्शन कर नहीं रहा, तो नो प्रॉब्लम, आपके लिए कोई मसला नहीं है, आप केस फाइल केस को चलाएं, फाइनल जो डिसाइड होगा फिर आप पे करें। ये आपके पास दो ऑप्शन ही नहीं है। पहला ऑप्शन तो यूं समझे है ही नहीं, पार्टी एप्लीकेशन नहीं फाइल करती। दूसरी सूरत ये कि एप्लीकेशन फाइल करती है, आप पे नहीं करते मगर उस पर ऑब्जेक्शन नहीं आता तो कोर्ट आपको फोर्स नहीं करेगी, आप चलाते रहें। और इसके अलावा तीसरी अगर हम बात करते हैं तीसरी कोई और ऐसी सूरत नहीं है कि interim maintenance कोर्ट ग्रांट करती है आप उसको अवॉइड करें, नहीं कर सकेंगे। तो दो सूरतें, या तो एप्लीकेशन फाइल नहीं हो, दूसरी सूरत है फाइल होती है आप जमा नहीं, आर्डर भी होता है आप जमा नहीं कराते, मगर दूसरी पार्टी इस पर ऑब्जेक्शन नहीं करती कि ये interim maintenance अदा नहीं कर रहा। और कोर्ट अगर अबूरी खर्चे का आर्डर करती है जो कि अंडर सेक्शन सेवनटीन ए के तहत होते हैं, फैमिली एक्ट के तहत जो कि दो हज़ार की अमेंडमेंट है उसमें शामिल किया गया था, अगर दूसरी पार्टी ऑब्जेक्शन करेगी तो ऑफ कोर्स मेरा जो है राइट स्ट्रक ऑफ हो जाएगा कि इस कोर्ट मेरी एविडेंस नहीं लेगी, कोर्ट वहां पे ही डिसाइड कर देगी अगर मैंने अदा नहीं किया तो, ये याद रखें। अदरवाइज अगर ऑब्जेक्शन नहीं करती, एप्लीकेशन नहीं लगा सकती तो ठीक है, तो मैं अवॉइड कर सकता हूँ। और अदरवाइज लीगली तौर पर आप बाउंड है, लीगली तौर पर मॉरली तौर पर आपको बाउंड किया जाएगा कि आप पे करें, नहीं करेंगे तो उसके आपके कंसिक्वेंसेस फेस करने पड़ेंगे। क्योंकि ये याद रखें उस इंटरम जो ऑर्डर हुआ है उसकी ना तो आप अपील फाइल कर सकते हैं, ना ही constitution petition writ petition high court में फाइल कर सकते हैं, ना ही इसकी रिवीजन है, ना इसका रिव्यू है। ये याद रखें, जो interim maintenance है ना तो इसका रिव्यू फाइल कर सकते हैं, ना इसकी रिवीजन फाइल कर सकते हैं, ना इसकी अपील फाइल कर सकते हैं और ना ही हाई कोर्ट में कॉन्स्टिट्यूशन पिटीशन फाइल कर सकते हैं। ये तो हमारा आज का लीगल लेक्चर, इसके साथ मुझे इजाजत दीजिएगा, कल फिर मिलेंगे। Have a nice day, अल्लाह हाफिज़।